नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
भारत रत्न मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद की पुण्यतिथि nagpur शहर जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष विधायक विकास ठाकरे और एडवोकेट अभिजीत वंजारी के मार्गदर्शन में nagpur शहर जिला कांग्रेस कमेटी विभागीय अध्यक्ष ओवैस कादरी की प्रमुख उपस्थिति में अल्पसंख्यक विभाग के nagpur शहर अध्यक्ष इरशाद अली के नेतृत्व में देवड़िया कांग्रेस भवन में मनाई गई। इरशाद अली ने मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद की जीवनी पर प्रकाश डालते हुए बताया कि भारत में शिक्षा के योगदान के साथ-साथ देश की आज़ादी में उन्होंने जो किरदार निभाया उसे कभी भुलाया नहीं जा सकता। इस अवसर पर पूर्व nagpur अध्यक्ष शरीफ दीवान, पश्चिम nagpur अध्यक्ष रिजवान रुमवी, उत्तर nagpur अध्यक्ष अकील अफसर, दक्षिण nagpur अध्यक्ष इमरान पठान, मध्य nagpur अध्यक्ष जावेद पटेल, हाजी समीर, सुरेंद्र मेश्राम, राजेश खानूरकर, शाहबाज खान, अहमद खान, शायदा खान, नफीसा अहमद, हाफिज पठान, बरकतुल्ला, साजिद अनवर, मुदासिर अहमद, जुनैद अहमद, कुणाल चौधरी, रशीद अब्दुल, फैजल खान, मोहम्मद आसिफ, अशफाक शेख, अतीकुल रहमान, निशाद अंसारी, मजहर अहमद, हुजैफा मुसाइद, नईम खान, जुबेर शेख, मोहित वासवानी, जाबिर शेख, अमन शेख, सुफियान खान आदि मान्यवर उपस्थित थे। स्थानीय अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में विशेष सत्र का आयोजन कर राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया गया। अपनी प्रांतीय वेशभूषा में विद्यार्थियों ने अंग्रेजी, हिंदी, मराठी, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, तमिल, गुजराती एवं बांग्ला भाषा में अपने संदेश पढ़े और अनेकता में एकता का संदेश दिया। हम सभी भारतीय हैं, हमें अपना राष्ट्र सबसे प्यारा लगता है, जैसे नारे बच्चों द्वारा लगाए गए। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्र ने राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस क्यों और कब से मनाया जाता है, इस संदर्भ में विस्तृत जानकारी दी। भाषाएं हमारी सांस्कृतिक विरासत की गाथा सुनाती है। भाषा विवाद अनुचित है। किसी भी व्यक्ति को जितनी अधिक भाषाओं का ज्ञान होगा, उसके लिए दूसरों से संपर्क स्थापित करना उतना ही आसान होगा। मातृभाषा में प्राइमरी स्कूल की शिक्षा अपने बुनियादी सिद्धांतों को मजबूत बनाती है। बच्चों ने मातृभाषा के महत्व पर अनुच्छेद लिखे। अरविंद बाबू देशमुख प्रतिष्ठान के कार्यकारी अध्यक्ष एवं पूर्व विधायक डॉक्टर आशीष देशमुख ने स्कूल के उपक्रम की सराहना करते हुए सहभागी विद्यार्थियों का अभिनंदन किया। हाल ही में जेसीआई nagpur मेट्रो की ओर से महिला कौशल विकास प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कमाल चौक पर एक सतत परियोजना के उद्देश्य से कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस आयोजन में कई सामाजिक कार्यकर्ता, स्थानीय टीवी समाचार चैनल के प्रतिनिधि शामिल हुए। अध्यक्ष जेसी निताली तागड़े, लोकेश नांदेड़कर, कार्यवाहक सचिव एवं निदेशक जेसीआई जेसी तेजस्विनी इंगोले, कार्यकारी उपाध्यक्ष जेसी प्रशांत नीनावे, सचिव जेसी लकीशा कुंदन, कोषाध्यक्ष जेसी विजय कुमार, उपाध्यक्ष जेसी ममता कराड़े, जेसी ललिता तागड़े और निदेशक JC Vijayalakshmi Hazare, JC Jyoti Lingayat, JC Usha Gingule, JC Rajendra Wadalkar, JC Kirti Belkar, JC Amol Khobragade, संस्थापक आनंद शर्मा, उषा नांदेड़कर, पूर्व जेसी प्रीति प्रधान, जेसी लक्ष्मीकांत, जेसी प्रभु भोसकर कार्यक्रम में उपस्थित थे।
मुफ्त शिक्षा के अधिकार अंतर्गत प्रवेश पाने के लिए आवेदन की तिथि 28 फरवरी निर्धारित की गई है। इसी के संदर्भ में आरटीई एक्शन कमेटी के चेयरमैन मोहम्मद शाहिद शरीफ ने तिथि बढ़ाने की मांग की है। पालकों को दस्तावेजों के संदर्भ में कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। आधार कार्ड नया बनाने, फोटो और मोबाइल नंबर अपडेट करने के लिए सरकार ने एक ही कार्यालय निश्चित किया है। पासपोर्ट कार्यालय जो कि पश्चिम क्षेत्र में आता है और वहाँ भी जनता को प्रतीक्षा करना पड़ता है। अन्य जगह पर आधार कार्ड में मात्र अपडेट किया जाता है। मजदूर पालकों के अंगूठे के निशान काम करते करते मिट चुकी है, ऐसे भी मामले सामने आ रहे हैं। पालकों ने आपबीती बताकर अपने अंगूठे का निशान कमेटी को बताया और ऐसी परिस्थिति में उनको आठ से दस दस्तावेज बनाने के लिए लगते हैं। अतः इन परेशानियों के मद्देनज़र समय सीमा बढ़ाने की मांग शरीफ ने की। वन विभाग के कर्तव्यदक्ष अधिकारी रहे प्रधान मुख्य वन संरक्षक दिवंगत उत्तमराव पाटिल की स्मृति में वन क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाले व्यक्ति अथवा संस्था को प्रतिवर्ष वनराई फाउंडेशन nagpur व maharashtra राज्य वन संरक्षक व पदोन्नत वनपाल संगठन nagpur की ओर से नगद इक्कीस हजार रुपये सम्मान चिन्ह, शाल व श्रीफल के साथ स्वर्गीय उत्तमराव पाटिल स्मृति वन संवर्धन पुरस्कार प्रदान कर गौरवान्वित किया जाता है। वर्ष 2021 के इस पुरस्कार के लिए सुश्री राखी चौहान का चयन किया गया है। राखी चौहान गत सत्रह वर्ष से वन्यजीव और वन संरक्षण के लिए खबरों व लेखों के माध्यम से समर्पित लेखन निरंतर करती आ रही है। यह पुरस्कार समारोह आगामी 21 मार्च 2022 को स्वर्गीय उत्तमराव पाटिल के स्मृति दिन के उपलक्ष्य में प्रदान किया जाएगा। यह जानकारी संस्था के अध्यक्ष गिरीश गांधी ने दी। nagpur सुधार प्रन्यास के मुख्यालय में बुधवार को संत गाडगे बाबा उर्फ देबूजी महाराज की 146वीं जयंती मनाई गई। इस अवसर पर संस्था के अपर आयुक्त अविनाश कटाड़े के हाथों माल्यार्पण कर संत गाडगे महाराज की प्रतिमा का अभिवादन किया गया। इस समय nagpur सुधार प्रन्यास के कार्यपालक अधिकारी अनिल राठौड़, कार्यपालन यंत्री ललित राउत एवं सहायक अभियंता जागृति जोड़े सहित अन्य अधिकारी एवं कर्मचारीगण उपस्थित थे। महान समाज सुधारक संत गाडगे बाबा की जयंती महावितरण के nagpur क्षेत्रीय निदेशक कार्यालय में मनाई गई। इस अवसर पर सुहास रंगारी क्षेत्रीय निदेशक nagpur सर्कल, दिलीप दोड़के मुख्य अभियंता nagpur सर्कल, शरद दाहेदार महाप्रबंधक, हरीश गजबे अधीक्षण अभियंता, अविनाश सहारे, अजय खोबरागड़े, प्रमोद खुले उप महाप्रबंधक रुपेश देशमुख, कार्यकारी अभियंता समीर शेंद्रे, महाप्रबंधक प्रदीप सातपुते, संयुक्त मुख्य औद्योगिक संबंध अधिकारी मधुसूदन मराठे, प्रणाली विश्लेषक प्रवीण कटोले, प्रसन्ना येलने, उपमुख्य औद्योगिक संबंध अधिकारी सचिन लहाने आदि अधिकारीगण मौजूद थे।
लोकमान्य तिलक जनकल्याण शिक्षा संस्था द्वारा संचालित प्रियदर्शनी शिक्षा महाविद्यालय सोनेगांव में कर्मयोगी संत गाड़गे बाबा की 146वीं जयंती पर उन्हें आदरांजलि अर्पित की गई। महाविद्यालय की प्राचार्य डॉक्टर साधना माकड़े ने संत गाड़गे बाबा के छायाचित्र पर माल्यार्पण किया। प्रोफेसर सुभाष खाकसे ने प्रस्तावना में संत गाड़गे बाबा का जीवन चरित्र समाज के लिए आज भी आदर्श करार दिया। प्राचार्य डॉक्टर साधना माकड़े ने भावी शिक्षकों को संत गाड़गे बाबा द्वारा चलाए गए उपक्रम प्रेरणादायी होने का मार्गदर्शन किया। कार्यक्रम में professor doctor Achala Wankhede, doctor Mamta Phuke, doctor Shubhangi Patil, professor Manish Pillewar, professor Bhagyashree Rahate, professor Supriya Pande, professor Anjali Gabhane Dudhe, Sunil Kale, Varsha Ghui, Ravindra Mule, Gajanan Kapse, Pintu Gadpayle व एवं छात्रों ने संत गाड़गे बाबा को श्रद्धांजलि दी। कार्यक्रम का संचालन व आभार प्रदर्शन प्रोफेसर सुभाष खाकसे ने किया। समाज सुधारक कर्मयोगी संत गाड़गे बाबा की जयंती के अवसर पर nagpur महानगर पालिका केंद्रीय कार्यालय में संत गाड़गे बाबा की तस्वीर पर महापौर दयाशंकर तिवारी ने माल्यार्पण कर शहरवासियों की ओर से उन्हें आदरांजलि अर्पित कर विनम्र अभिवादन किया। इस अवसर पर अपर आयुक्त राम जोशी, उपायुक्त निर्भय जैन, सहायक आयुक्त महेश धामेचा आदि अधिकारीगण उपस्थित थे। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पाचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
केंद्रीय आयुर्वेदिक अनुसंधान संस्थान आयुष मंत्रालय भारत सरकार नई दिल्ली द्वारा संचालित क्षेत्रीय आयुर्वेद अनुसंधान संस्थान हिवरी नगर nagpur के डॉक्टर मिलिंद सूर्यवंशी असिस्टेंट डायरेक्टर के मार्गदर्शन में nagpur शहर के विभिन्न स्कूलों में 14 से 16 वर्ष की आयु के लिए कोविड 19 और उसके नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से बचाव के लिए बाल रक्षा किट और वयस्क लोगों के लिए विशेष रक्षा किट का निःशुल्क वितरण किया जा रहा है। इस किट में शंशनामी वटी की डिब्बी, नाक में डालने के लिए अनुतेल, च्यवनप्राश, आयुष का काढ़ा रहता है। एक व्यक्ति का एक महीने का कोर्स रहता है। डॉक्टर मिलिंद सूर्यवंशी के साथ संस्थान के डॉक्टर और कर्मचारी गण nagpur शहर और ग्रामीण इलाके के साथ साथ गढ़चिरौली तक इसका वितरण किया जा रहा है।
स्वामीनारायण स्कूल में समाज सेवी मनोज अग्रवाल के अथक प्रयास से बच्चों को इस बाल रक्षा किट का वितरण किया गया और स्टाफ सदस्यों में भी आयु रक्षा किट का वितरण किया गया। सर्वप्रथम डॉक्टर सूर्यवंशी ने आयुर्वेद के बारे में और संस्थान के बारे में सभी को बताया। साथ साथ डॉक्टर वनमाला ने इस किट में दवाइयों का कैसे सेवन करना उसके बारे में मार्गदर्शन किया। सभी बच्चों और वयस्क लोगों को किट लेने का आह्वान किया जा रहा है। एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना के अंतर्गत महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय एवं ओडिशा केंद्रीय विश्वविद्यालय कोरापुट के संयुक्त तत्वावधान में गुरुवार को गालिब सभागार में maharashtra की आध्यात्मिक परंपरा विषय पर विशिष्ट व्याख्यान का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने की। इस अवसर पर ओडिशा केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर शरद कुमार पलिता ने उद्घाटन वक्तव्य दिए तथा मुख्य अतिथि के रूप में हरिभक्त परायण चारुदत्त आफले महाराज ने अपने वक्तव्य दिए। कार्यक्रम में सारस्वत वक्तव्य इग्नू नई दिल्ली के सह आचार्य डॉक्टर विष्णु मोहनदास ने दिए। कार्यक्रम का संयोजन डॉक्टर प्रियंका मिश्र, संचालन डॉक्टर सूर्यप्रकाश पांडे तथा धन्यवाद ज्ञापन ओडिशा केंद्रीय विश्वविद्यालय कोरापुट के एक भारत श्रेष्ठ भारत के नोडल अधिकारी डॉक्टर सौरभ गुप्ता ने किया। इंटरनेशनल वुमन डे के उपलक्ष्य में 2012 से doctor Richa Jain woman achiever award का आयोजन करती आ रही है और गत 10 वर्षों में लगभग 100 महिलाओं को vidarbha की जानी मानी पॉलिटिशियन, मंत्री, मेयर एवं विधायक के हाथों सम्मान दिला चुकी है। ये देखा गया है कि महिलाएं इस अवार्ड का बेसब्री से इंतजार करती रहती है। पिछले दो साल से कोविड की वजह से ये अवार्ड नहीं दिया जा सका। इस वर्ष फिर से 11 मार्च को ये अवार्ड कविवर्य सुरेश भट्ट सभागृह में शाम साढ़े छह बजे से आयोजित एक कार्यक्रम में वितरित किया जा रहा है। इस कार्यक्रम में डॉक्टर ऋचा यूनिक क्लिनिक एवं लगभग 50 महिलाएं शामिल होंगी और इस बार निर्मोही ऑर्केस्ट्रा ग्रुप के लकी खान एवं अविनाश सोनूले, लता ढोके गीत प्रस्तुत करने वाले हैं। साथ ही महिलाओं द्वारा भी विशेष प्रस्तुति दी जा रही है। गूगल फॉर्म द्वारा सभी व्यक्तिगत अवार्ड एवं कम्युनिटी अवार्ड कैटेगरी का नामांकन उम्मीदवारों को दर्ज करना होगा। पहला अवार्ड कम्युनिटी अवार्ड होगा जो किसी महिलाओं के संगठन को दिया जाएगा। उसके बाद व्यक्तिगत पुरस्कार दिए जाएंगे। nagpur महानगर पालिका की ओर से बुधवार को एक प्रतिष्ठान के खिलाफ कार्रवाई की गई और पाँच हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। सतरंजीपुरा जोन के अंतर्गत दुर्गावती चौक में रजा ऑटोमोबाइल्स के खिलाफ सड़क के किनारे कचरा डालने के कारण कार्रवाई की गई और पाँच हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और एनडीएस प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में ये कार्रवाई की गई। अमृतवेला ट्रस्ट के भाई साहब रिंकूवीर की प्रेरणा से न्यू शिव मंदिर सिंधी कॉलोनी में अमृतवेला परिवार खामला की ओर से जारी अखंड पाठ साहिब की समाप्ति भोग साहिब के साथ हुई। भोग साहिब के पश्चात सुख शांति हेतु अरदास की गई। नाश्ते के लंगर से धार्मिक कार्यक्रमों को विराम दिया गया। संपूर्ण शिव मंदिर परिसर सतनाम श्री वाहेगुरु के जय घोषों से गूंज उठा। दोपहर में गुरु संगत दरबार में प्रसाद के रूप में लंगर वितरित किया गया। बड़ी संख्या में संगत ने प्रसाद का आनंद लिया। समस्त कार्यक्रमों में अमृतवेला परिवार के सेवादारों और संगत का योगदान रहा।
सोनी मराठी चैनल हमेशा नई बातों एवं नए विषयों से दर्शकों को अवगत कराती है। ऐसी ही एक नई कथा पर आधारित बॉस माझी लाडाची धारावाहिक 28 फरवरी 2022 से हर रात साढ़े आठ बजे सोनी मराठी पर प्रसारित होने वाली है। इस धारावाहिक में अभिनेत्री भाग्यश्री लिमये और अभिनेता आयुष संजीव मुख्य भूमिकाओं में नजर आएंगे। साथ ही इस धारावाहिक में गिरीश ओक, रोहिणी हट्टंगडी, माधवी जुवेकर भी नजर आएंगे। इस धारावाहिक का प्रोडक्शन मनवा नाइक की स्ट्रॉबेरी प्रोडक्शन कंपनी द्वारा किया गया है। इस धारावाहिक का प्रोमो देखकर दर्शकों की उत्सुकता और अधिक बढ़ गई है। एक्ट्रेस भाग्यश्री लिमये लंबे समय के बाद एक बार फिर से छोटे पर्दे पर नजर आएगी। भाग्यश्री पहले ही अपनी एक्टिंग और मासूमियत से सभी दर्शकों का दिल जीत चुकी है, लेकिन इस बार वे दर्शकों के सामने एक स्ट्रिक्ट बॉस के रूप में दिखाई देगी। यह पहली बार है जब आयुष संजीव इस धारावाहिक में मुख्य भूमिका निभा रहे हैं। इस धारावाहिक के जरिए दर्शकों को ऑफिस में हलचल भरी प्रेम कहानी देखने को मिलने वाली है। ये कहानी राजेश्वरी और मिहिर और विपरीत परिस्थितियों में उनके प्यार की है। maharashtra प्रदेश युवा कांग्रेस के उपाध्यक्ष कुणाल राउत के जन्मदिन के अवसर पर उत्तर nagpur के बुद्ध पार्क में एक open tennis ball cricket tournament का आयोजन किया गया। प्रतियोगिता का उद्घाटन कुणाल राउत ने किया। इस अवसर पर अखिल सेवा दल के आयोजक कृष्णा कुमार पांडे, nagpur शहर कांग्रेस कमेटी के उपाध्यक्ष रत्नाकर जयपुरकर, ब्लॉक नंबर 14 के अध्यक्ष दीपक खोबरागड़े, वार्ड 7 के अध्यक्ष सचिन दोहाने और ब्लॉक 13 के अध्यक्ष सुरेश पाटिल उपस्थित थे। कुणाल राउत ने दोनों टीमों के गणमान्य व्यक्तियों और कप्तानों की मौजूदगी में सिक्का उछाला। प्रतियोगिता का आयोजन संयुक्त रूप से रॉयल स्पोर्ट्स एकेडमी और doctor Baba Saheb Ambedkar sports complex ने किया। प्रथम स्थान प्राप्त करने वाली टीम को इक्यावन हजार रुपए नकद व द्वितीय स्थान प्राप्त करने वाली टीम को पच्चीस हजार रुपए नकद दिया जाएगा। पुरस्कार वितरण समारोह 27 फरवरी को होगा। इस अवसर पर कुणाल राउत ने भी क्रिकेट खेलकर युवाओं का उत्साह बढ़ाया। इस अवसर पर नीलेश खोबरागड़े, चेतन तरारे, सतीश पाली, इंद्रपाल वाघमारे, ओंकार अंजीकर, जितेंद्र वेलेकर, सचिन वासनिक, आकाश इंदौरकर, आसिफ शेख, कुणाल निमगड़े, पंकज सावरकर, गौतम अंबाड़े, संदीप सहारे आदि खिलाड़ी एवं कांग्रेस कार्यकर्ता तथा पदाधिकारी मौजूद थे। निशुल्क शिक्षा के अधिकार के तहत चालू शैक्षणिक सत्र में फेटरी स्थित नामचीन स्कूलों में बोगस एडमिशन की शिकायत गांव वालों ने की थी। इस पर आरटीई एक्शन कमेटी के चेयरमैन मोहम्मद शाहिद शरीफ ने मामले की जांच की मांग मुख्य कार्यकारी अधिकारी से की थी। इस पर उन्होंने nagpur पंचायत समिति को जांच करने के आदेश दिए थे। इस जांच के बाद आरटीई प्रवेश के मामलों में गट ग्राम पंचायत nagpur में गड़बड़ी पाई गई है। बीडीओ ने स्कूल से रिपोर्ट मंगवाई, जिसमें आवेदन में लिखे पते पर उक्त बालक का निवास स्थान नहीं था। पहले उसका प्रवेश पेंडिंग रखा गया था, उसके बाद नकारा गया और बाद में स्वीकृत किया गया, लेकिन उसका कोई ठोस कारण पड़ताल समिति ने दर्ज नहीं किया। इन तथ्यों के आधार पर बीडीओ ने अपनी जांच रिपोर्ट में नियम बाह्य प्रवेश देने की बात शिक्षण विभाग को भेजी अपनी रिपोर्ट में कही है। जांच में पता चला कि नियमों को ताक में रखते हुए स्थानीय सरपंच रविंद्र ईश्वर ढोले ने प्रवीण कुशाल चौधरी को तथा येरला गोन्ही गट ग्राम पंचायत की सरपंच माया ठाकरे ने प्रफुल्ल पडोले, तनिषा प्रमोद भोयर को अधिनियम 2019 का उल्लंघन कर रहिवासी प्रमाण पत्र दिया था।
सदर में स्थित गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज के सामने से कड़बी चौक मार्ग है। इस पर फ्लाईओवर ब्रिज भी है। इसका प्रारंभिक स्थान दरअसल एक दुर्घटना संभावित स्थल है। कड़बी चौक से इस ओर आने पर जहां फ्लाईओवर समाप्त हो जाता है, वहीं से डिवाइडर शुरू हो जाता है। डिवाइडर पर किसी तरह के कोई रेडियम संकेत उपलब्ध नहीं है। रोड पर कलर मार्किंग बैंडिंग भी स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देता है। इसी कारण वाहन चालक को पता भी नहीं चल पाता है कि आगे रोड डिवाइड हुआ है। इसलिए आए दिन यहाँ दुर्घटनाएं होती रहती है। बताया जा रहा है कि अक्सर रात के समय यहाँ दुर्घटनाएं होती रहती है। रात के समय सुनसान जगह पर दुर्घटना भी हो जाए तो कोई खबर मदद करने वाला सामने नहीं आता। किसी एक दो राह चलते व्यक्ति को पता भी चले तो वो पीड़ित व्यक्ति को उचित और तुरंत सहयोग नहीं दे पाता है। जमात इस्लामी हिंद nagpur वेस्ट के सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग के सचिव डॉक्टर एम ए राशिद तथा स्थानीय जागरूक नागरिकों द्वारा मांग की जा रही है कि प्रशासन को इस स्थल के दोनों ओर पर डायरेक्शन बोर्ड के साथ साथ रेडियम स्पीड ब्रेकर लगवाकर शीघ्र ही समस्या का स्थायी समाधान निकालना चाहिए। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर दो हजार सात सौ तिरालीस वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर दो लाख तिरानवे हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत पांच मामलों में पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे छियालीस हजार रुपए का सामान जब्त किया गया। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत तीन मामलों में तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे छह हजार आठ सौ रुपए का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।